अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं दूसरे सिस्टम की। तो देखिए दूसरा सिस्टम जो हमारा आता है वो है कन्वेक्शनल डेयरी बार्न या फिर conventional housing system. Conventional dairy barn के अंदर हमारा क्या आता है कि ये इसके कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या आता है कि कंपैरेटिवली कॉस्टली होता है, ठीक है, लेस पॉपुलर है, इतना ज़्यादा पॉपुलर ये है नहीं। और यहाँ पर एक एक एडवांटेज है यहाँ पर कि यहाँ पर जो कैटल्स हैं ना वो ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहते हैं, ठीक है। अगर बाहर एडवर्स क्लाइमेट है, ज़्यादा सर्दी है, विंटर्स हैं या ज़्यादा समर है, तो उस समय पर एनिमल यहाँ पर प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है। अब इसके अंदर हमारी पांच चीज़ें आएंगी जो आपको पढ़नी है। वो है यहाँ पर काव काउ शेड, ठीक है, calving box, isolation box, shed for calf stock and bull और बुलक शेड। ये पांच चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए जो इन शेड्स के अंदर, जो इस सिस्टम के अंदर बनती हैं, ठीक है। तो सबसे एक एक करके बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे काउ शेड की। तो काउ शेड बेसिकली हमारी दो टाइप से बन सकती है, ठीक है। ये दो टाइप कौन कौन से हैं, हेड टू हेड सिस्टम और टेल टू टेल सिस्टम। अब मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बताया कि हमारे कॉलेज में जो बफेलोज़ का सिस्टम है वो हमारा लूज सिस्टम है, लूज बार्न सिस्टम है। तो वहाँ पर बफेलोज़ जो है लूज बार्न सिस्टम है, बट जो कैटल्स हैं ना वो वहाँ पर कन्वेक्शनल सिस्टम है, और वो कन्वेक्शनल में भी कौन सा है, टेल टू टेल, ठीक है, टेल टू टेल सिस्टम है वहाँ पर। तो जो भी मेरे कॉलेज में जिनका अभी एडमिशन हुआ है, जो जूनियर्स हैं, वो जाकर देखेंगे तो वहाँ पर टेल टू टेल सिस्टम है। इसके अलावा इन सिस्टम की इमेजेस मैं वीडियो अपलोड होने के बाद अपने Instagram पेज पर अपलोड करूँगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर एडवांटेज क्या है हेड टू हेड सिस्टम की, आ, कि कुछ advantage head to head system की और कुछ advantage tail to tail system की है। हेड टू हेड सिस्टम पहले होता क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। हेड टू हेड सिस्टम के अंदर ना एनिमल्स देखिए आपको दिख रहा होगा एक दूसरे के सामने ऐसे होते हैं, ठीक है, ऐसे वो सामने एक दूसरे की तरफ फेस करके रखते हैं, वो समझ में आ रहा है हेड टू हेड। और टेल टू टेल में क्या होता है कि एनिमल एक दूसरे की तरफ टेल करके रखते हैं, तो ये टेल टू टेल सिस्टम होता है। हमारे कॉलेज में ये वाला सिस्टम है, टेल टू टेल सिस्टम है। अब टेल टू टेल सिस्टम के एडवांटेजेस हेड टू हेड से ज़्यादा हैं, ठीक है। तो पहले हेड टू हेड के एडवांटेजेस देख लेते हैं वो क्या होते हैं। तो हेड टू हेड के एडवांटेजेस में फर्स्ट आता है कि बेटर शोइंग फॉर विजिटर्स, मतलब अगर आप विजिट करते हैं, ठीक है, तो एनिमल को अगर आप सामने से देखते हैं, हेड से देखते हैं, तो वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है रदर देन अगर आप पीछे से देखें एनिमल को तब, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर क्या है कि काउ यहाँ पर फील मतलब ईजी ईजियर होता है कि उन्हें स्टॉल्स के अंदर फीड कराना, ठीक है। और इस स्टॉल के अंदर भी एनिमल्स जो काउज हैं वो आराम से आ जाती हैं। इसके अलावा फीडिंग ऑफ काउ भी यहाँ पर ईजियर है, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ।
यहाँ पर जो हमारा टेल टू टेल सिस्टम है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर क्लीनिंग और मिल्किंग दोनों ही पार्ट हमारे ईजी हो जाते हैं, क्लीनिंग भी और मिल्किंग भी। क्यों ईजी हो जाते हैं? क्योंकि सेंटर में एक एले होती है, एक मूव करने का पैसेज होता है, वहाँ से आप मूव करिए। मान लीजिए कोई यहाँ से मिल्किंग कर रहा है, कोई यहाँ से मिल्किंग कर रहा है, अगर हेड टू हेड है तो आपको ऐसे घूम के पीछे से जाना पड़ेगा, ठीक है, मिल्किंग करने के लिए और क्लीनिंग करने के लिए भी। तो यहाँ पर ये एक एडवांटेज आता है टेल टू टेल सिस्टम में। इसके अलावा क्या होता है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और जो सबसे ज़्यादा कंसिडर करा जाता है कि यहाँ पर लेसर डेंजर होता है स्प्रेड ऑफ डिसीज़ का, क्योंकि यहाँ पर हम बहुत सारे एनिमल्स रख रहे हैं तो किसी भी डिसीज़ का स्प्रेड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पर चांसेस कम क्यों हो जाते हैं? क्योंकि जनरली अगर कोई भी डिसीज़ ट्रांसमिट होती है तो वो नेज़ल सिक्रीशन, ठीक है, और एरोसोल, इनके थ्रू ही वो ट्रांसमिट होती है, जनरली मैं बात कर रहा हूँ। तो क्या होता है कि यहाँ पर एक एनिमल का हेड या फिर अगर जो एंट्री है, रूट ऑफ एंट्री है, वो भी जनरली माउथ के थ्रू ही होता है। तो यहाँ पर क्या है कि एक एनिमल का हेड इधर है, एक एनिमल का हेड इधर है, ठीक है। तो ना तो वो अपना सिक्रीशन दूसरे एनिमल के कांटेक्ट में आ सकता है, ना ही इसकी फीसिस दूसरे एनिमल के कांटेक्ट में आ पा आ सकती हैं। तो इसीलिए चांसेस कम हो जाते हैं। बट ऐसा नहीं है कि चांसेस ख़त्म हो जाएंगे, डिसीज़ यहाँ पर भी हो सकती है, बट हाँ कंपैरेटिवली चांसेस कम हो जाते हैं, ये चीज़ हम कह सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर काउज़ को फ्रेश एयर मिलती है। काउज़ को फ्रेश एयर कैसे मिलती है? क्योंकि जैसे अगर आप जाकर देखेंगे किसी फार्म में तो यहाँ पर ना जिस जिस तरफ काउ का फेस है इस तरफ वॉल होती है और वॉल के अंदर ना होल्स हुए होते हैं, ठीक है। उन होल्स से एयर मतलब वेंटिलेशन अच्छा रहता है, काफ़ी एयर वहाँ से पास होती है, इसलिए काउ को यहाँ पर फ्री एयर मिलती है। बट अगर यहाँ पर ये देखें तो यहाँ पर वॉल्स होंगी हेड टू हेड में, ठीक है, और उनका फेस होगा इधर, तो जो एक्सपायर करेंगी वो एयर को वो सेंटर में होगा, ठीक है, जिसकी वजह से डैम्पनेस यहाँ पर ज़्यादा हो सकती है हेड के अंदर, ठीक है। बट यहाँ पर देखा जाए तो कंपेरेटिवली कम होती है। अब यहाँ पर एक चीज़ और इंपॉर्टेंट आती है जो कि फोर्थ पॉइंट है कि फार्म मैनेजर भी इंस्पेक्ट आराम से कर सकता है मिल्कमैन को। मान लीजिए मिल्किंग का समय है और जो मिल्किंग कर रहे हैं जो मिल्कमैन, तो उन्हें इंस्पेक्ट करने के लिए आपको बार बार, अगर आप इधर खड़े हैं तो आप उधर का इंस्पेक्ट नहीं कर सकते, इधर खड़े हैं तो आप इधर का इंस्पेक्ट नहीं कर सकते। तो क्या होगा अगर हेड टू हेड है तो अगर टेल टू टेल में क्या होगा कि आप सेंट्रल एले पर खड़े हो जाइए या वहाँ से आप देख लीजिए और दोनों तरफ आपके मिल्किंग हो रही होगी, आप आसानी से इंस्पेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी काउ कितना मिल्क दे रही है या कोई सही से कोई बैड प्रैक्टिस ऑफ मिल्किंग तो प्रैक्टिस नहीं कर रहा है मिल्कमैन, ठीक है। तो आप हर चीज़ वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, जो फार्म इंस्पेक्टर है। अब हम काउ शेड की ही डिफरेंट जो एस्पेक्ट है उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला आता है हमारा फ्लोर। तो फ्लोर के बारे में कुछ हमें बातें हैं जो याद रखनी है। वो क्या है कि जो फ्लोर है वो इम्पर्वियस मटेरियल का बना होना चाहिए, ठीक है। इम्पर्वियस मटेरियल क्या है कि जो कि वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता, क्योंकि अगर सोकिंग बिहेवियर होगा उस मटेरियल का तो वहाँ पर वो मॉइस्ट रहेगा, जिसकी वजह से पैथोजन की ग्रोथ तो होगी ही। उसके अलावा अगर एनिमल वो भागता है तो उसके स्लिप होने के चांसेस रहेंगे, इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इसीलिए इम्परवियस मटेरियल का फ्लोर होना चाहिए और वो उसकी वजह से वो क्लीन भी रहेगा, ड्राई भी रहेगा और स्लिपरी भी नहीं होगा, ठीक है। इसके अलावा स्लोप मैंने आपको बताया, स्लोप बताया था मैंने आपको, जो पेवमेंट बताया था कि ये तीन वॉल हैं, इधर मेंजर है, ठीक है, ये तो कन्वेक्शनल वाले में बताया, सेम चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होती है, ठीक है। बस सिंपल डिफरेंस क्या है कि वहाँ पर एनिमल लूज खुले हुए हैं और यहाँ पर एनिमल टाइड है। तो यहाँ पर भी क्या है कि भाई ये मेंजर है मान लीजिए, तो यहाँ से मेंजर से गटर की तरफ, एक्सक्रीटा चैनल की तरफ स्लोप होना चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पर स्लोप होना चाहिए। अब स्लोप मैंने आपको वहाँ पर भी बताया था क्या किस लिए ज़रूरत है स्लोप की, क्योंकि जो भी एक्सक्रीशन करें, ठीक है, यूरिन करें, तो वो सब कहाँ पर आ जाए, एक्सक्रीटर चैनल के अंदर आ जाए, ठीक है, इसलिए वहाँ पर स्लोप की रिक्वायरमेंट होती है। अब फ्लोर स्पेस कितना चाहिए पर कैटल, जो पर अडल्ट काउ है उसके लिए 65 से 70 स्क्वायर फीट का जो एरिया है वो आइडियल होता है। इसके अलावा हम फ्लोर के अलावा बात करते हैं वॉल्स की। तो वॉल हमारी कैसी होनी चाहिए, इनसाइड की अगर मैं बात करता हूँ तो वो स्मूथ होना चाहिए, जो सीमेंट है वो स्मूथ होना चाहिए। और स्मूथ किस लिए कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर डस्ट और जो मॉइस्चर है वो वहाँ पर एक्यूमुलेट ना हो जाए, ठीक है, क्योंकि अगर डस्ट और मॉइस्चर एक्यूमुलेट होता है तो एनिमल को भी प्रॉब्लम है, ठीक है। और दूसरा कि वहाँ पर टिक्स, फ्लीज ये सब भी वहाँ पर आनी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है, वहाँ पर उन जो होल्स हैं उनके अंदर वो छुपने लगेंगी, तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, वो स्मूथ होनी चाहिए वो, ठीक है, जिससे कि वहाँ पर कोई भी जो पैरासाइट्स हैं वो छुप ना सकें। इसके अलावा डस्ट और मॉइस्चर वहाँ पर ना आए। जो कॉर्नर्स हैं वो भी राउंडेड होने चाहिए। कई बार एनिमल भागते हुए वो अपने आप को इंजर कर सकता है, क्योंकि उसे नहीं पता ना कि भाई जो कॉर्नर्स हैं वो लग जाएंगे मेरे को, ठीक है, तो वो भी अपने आप को इंजर कर सकता है, इसलिए कॉर्नर राउंडेड होने चाहिए। जो हाइट है वॉल्स की वो चार से पाँच फीट की हाइट होनी चाहिए। वॉल के बाद हमारा जो आता है वो है रूफ़। रूफ़ यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रूफ़ एस्बेस्टोस शीट की बनी होनी चाहिए या टाइल्स की। अभी आपको स्क्रीन पर जो दिख रही है, ठीक है, ये एस्बेस्टोस शीट होती हैं, सीमेंट्स की ये बनी होती हैं। यहाँ पर जो चीज़ आपको याद रखनी है वो ये है कि कॉरुगेटेड आयरन शीट्स जो होती हैं, जिन्हें हम टीन्स बोलते हैं नॉर्मली, ठीक है, वो आपको यूज़ नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? क्योंकि उनका एक डिसएडवांटेज होता है कि वो एक्सट्रीम टेम्परेचर फ्लक्चुएशन करती हैं इनसाइड टेम्परेचर में, मतलब सर्दियों में वो बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएंगी और गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएंगी, ठीक है। तो ऐसा टेम्परेचर हमें नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं चाहिए, तो इसीलिए आपको ये चीज़ का याद रखना है। और जो हाइट है वो रूफ़ की क्या होनी चाहिए, फाइव फीट साइड से और फिफ्टीन फीट रिजेस से होनी चाहिए। अडल्ट काउ को, क्योंकि यहाँ पर एयरेशन जो वेंटिलेशन है वो बना रहता है इस, उससे, अडल्ट काउ की जो रिक्वायरमेंट है वो 800 cubic feet of air space है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए सारी चीज़ें करनी है। इसके अलावा बात आती है मेंजर की। तो मेंजर जो है वो सीमेंट कंक्रीट का होना चाहिए ताकि वो अच्छे से साफ़ हो सके खाने के बाद एनिमल के। और जो हाइट है वो वन फीट फोर इंचेस होनी चाहिए। अब बात आती है इसके बाद विड्थ की। तो विड्थ हमारी कितनी होनी चाहिए? विड्थ आपकी टू से दो से ढाई फीट के आसपास आपकी विड्थ होनी चाहिए। मान लीजिए ये मेंजर है, ठीक है, तो मेंजर की ये जो विड्थ है, ठीक है, ये दो से ढाई फीट की होनी चाहिए, two to two point five feets, right. इसके अलावा हम बात करते हैं एल ए की। तो एल ए क्या है? एल ए मैंने आपको बताया था सेंट्रल पैसेज है, ठीक है। तो सेंट्रल पैसेज के अंदर आपको क्या चीज़ें याद रखनी है कि विड्थ जो है, मान लीजिए ये सेंट्रल पैसेज है, तो सेंट्रल पैसेज की जो विड्थ है वो आपको फाइव टू सिक्स फीट होनी चाहिए, ठीक है। एक्सक्लूज एक्सक्लूसिव ऑफ गटर, मतलब कि जो गटर है बीच में उसे हटा करके फाइव टू सिक्स फीट है। और ये किस सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ? फेस आउट सिस्टम की, ठीक है, मतलब टेल टू टेल सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ। फोर टू फाइव फीट किसमें होने चाहिए? फेस इन, मतलब हेड टू हेड सिस्टम में। अब ये कम और ज़्यादा क्यों है? क्योंकि आपको पता है टेल टू टेल सिस्टम में दोनों एनिमल की टेल होंगी इस साइड पर, इधर भी टेल इधर भी टेल, तो क्या होगा, दोनों जो यूरिन करेंगे एक्सक्रीशन करेंगे वो सब इधर आएगा, ठीक है। तो आपको मूव करने में दिक्कत ना हो, ठीक है, ऐसा ना हो कि भाई आप मूव कर रहे हैं और एनिमल अगर वो यूरिन करता है तो वो आपके ऊपर ना गिर जाए, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर हम क्या रखते हैं, हम यहाँ पर जगह ज़्यादा रखते हैं। इसके अलावा फीडिंग एले, जो फेस आउट में, फेस आउट में तो फीडिंग एले इधर की साइड होगा ना भाई, ये तो सेंट्रल पैसेज हो गया, और फीडिंग एले के अंदर फेस आउट इधर है, मतलब हेड टेल टू टेल वाले में, तो इसका फीडिंग एले इधर होगा, ठीक है। तो फीडिंग एले जो है वो फोर फीट वाइड होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और सेंट्रल जो वॉक है उसका स्लोप है, उसका सेंट्रल वॉक का स्लोप है वो उस पर स्लोप होना चाहिए। अब सेंट्रल वॉक का जो स्लोप है वो यहाँ पर बात आती है कि सेंट्रल वॉक पर स्लोप क्यों होना चाहिए, मतलब जो मैंने आपको सेंट्रल एले बताया ना उस पर स्लोप क्यों होना चाहिए, ये बात आती है। तो देखिए जैसा कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ टेल टू टेल सिस्टम में सेंट्रल वॉक है और इस पर मैं कह रहा हूँ स्लोप होना चाहिए। अब ये स्लोप मदद कहाँ करता है, मान लीजिए आप मूव कर रहे हैं और एनिमल ने यहाँ पर यूरिन कर दिया, तो क्या होगा कि वो यूरिन अगर इसमें स्लोप नहीं होगा, ये बिल्कुल फ्लैट होगा, तो वो यूरिन पूरे के पूरे एरिया पर आ जाएगा, ठीक है, मतलब पूरे सेंट्रल पैसेज पर आ जाएगा। तो अगर आप शूज़ लेकर के जा रहे हैं तो आपके शूज़ वहाँ पर गंदे होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, यहाँ पर हम स्लोप रखेंगे। जब हम ऐसे स्लोप रखेंगे, ठीक है, तो स्लोप रखेंगे, बहुत ज़्यादा स्लोप नहीं रखते हैं। जब हम ऐसे कुछ थोड़ा स्लोप रखेंगे तो क्या होगा कि अगर यूरिन होता भी है तो वो इस जगह पर रहेगा, इस जगह पर रहेगा, और आप टॉप वाली जो एरिया है वहाँ से आप आराम से इंस्पेक्ट कर सकते हैं, वहाँ से आप आराम से निकल सकते हैं, ठीक है। या अगर ट्रीटमेंट करना है तो आप वहाँ से आराम से जा सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है सेंट्रल एले के स्लोप का। अब इसके बाद बात आती है आपकी डोर्स की। तो डोर हमारे यहाँ पर फाइव फीट वाइड होने चाहिए, सेवन फीट इन हाइट होने चाहिए और जितने भी बार्न के डोर्स हैं वो सब बाहर को खुलने चाहिए, ठीक है, क्योंकि जब एनिमल्स कई बार भागते भी हैं तो उन्हें इंजरी ना हो, ठीक है, वो बाहर को खुलें और वो पूरी तरह ओपन हो जाने चाहिए। मतलब कई बार क्या होता है कि जब हवा चलती है या होती है तो कई बार अगर वो डोर वो अगर ऐसे हो जाए, मतलब पार्शियली ओपन हो, तो उससे क्या होगा कि एनिमल मान लीजिए भागता हुआ आ रहा है और वो पार्शियली ओपन है तो वो मतलब उससे इंजर हो जाएगा, तो इसीलिए वो फुल्ली ओपन हो जानी चाहिए, ठीक है। कई बार अगर एयर के लिए भी वो चीज़ फुल्ली ओपन होनी चाहिए। इसके अलावा काविंग बॉक्सेस, काविंग बॉक्सेस का यहाँ पर क्या एडवांटेज है कि आप काउज़ को काव नहीं करने दे सकते नॉर्मल जो काउ शेड है उसके अंदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो सैनिटरी मिल्क प्रोडक्शन है वो नहीं हो पाता, क्योंकि जब काविंग होती है देखिए तो उस, उस समय पर प्लेसेंटा भी होगा, ब्लड भी होगा, और सोचिए ज़रा कि एक जगह पर काविंग हो रही है और एक जगह पर मिल्किंग हो रही है, ठीक है, तो वो चीज़ वहाँ पर जो क्लीन मिल्क प्रोडक्शन है वो वहाँ पर नहीं हो पाएगा। इसी चीज़ को अवॉइड करने के लिए काविंग बॉक्स अलग होने चाहिए। इसके अलावा कुछ डिसीज़ हैं जो कि कॉन्टेजियस डिसीज़ होती हैं, कॉन्टेजियस अबॉर्शन डिसीज़, वो भी हर्ड के अंदर आ, मतलब स्प्रेड होने के चांसेस हैं। अगर वो जो फीमेल है वो अफेक्टेड हुई तो वो भी वो ट्रांसमिट कर सकती है दूसरी फीमेल्स को, तो इसीलिए काविंग बॉक्सेस अलग होने चाहिए। अब ये क्या होते हैं, ये लूज बॉक्स होते हैं, मतलब इसके अंदर फीमेल को बांधा नहीं जाता, लूज रखा जाता है और ये चारों तरफ से बंद होते हैं, ठीक है, फ्रॉम ऑल द साइड्स, और इसके अंदर एक डोर होता है। एरिया इसका हमारा 100 से 150 स्क्वायर फीट का होता है और इसके अंदर सॉफ्ट बेडिंग होनी चाहिए, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है जब न्यू बॉर्न है उसे चोट ना लगे, इंजरी ना हो। इसके अलावा यहाँ पर सफिशिएंट वेंटिलेशन होना चाहिए। तो ये काविंग बॉक्स की बात हुई। इसके अलावा आइसोलेशन बॉक्स, आइसोलेशन बॉक्स हम किस लिए रखते हैं? आ, ये उन एनिमल्स के लिए है जो कि किसी इन्फेक्शियस डिसीज़ से सफ़र कर रहे हैं। अब वो इन्फेक्शियस डिसीज़ दूसरे एनिमल्स के अंदर ट्रांसमिट ना हो जाए, इसलिए ऐसे एनिमल्स को हम आइसोलेशन बॉक्स के अंदर रखते हैं। इसका एरिया भी 150 स्क्वायर फीट्स तक होना चाहिए। अब शेड फॉर यंग स्टॉक, इसके अंदर डे लाइट वेंटिलेशन होना चाहिए, प्रॉपर ड्रेनेज होना चाहिए और काउ शेड के क्लोज होना चाहिए। वो मैंने आपको पहले बता दिया कि क्यों काउ शेड के क्लोज होना चाहिए। इसके अंदर ओपन एरिया होना चाहिए 100 स्क्वायर फीट पर हेड, याद रखिएगा 100 स्क्वायर फीट पर हेड के हिसाब से। इसके बाद लास्ट में आपका आता है बुल और बुलक, ठीक है। तो बुल और बुलक के अंदर भी हमारी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं उन्हें रखने के लिए। तो जो बुल है उसे कभी भी कंफाइनमेंट में नहीं रखा जाता, बांध के नहीं रखा जाता। क्यों? क्योंकि अगर हम उसे बांध करके रखेंगे तो ज़्यादा मूवमेंट ना होने की वजह से उनके जो हूव्स हैं, ठीक है, उनकी ओवर ग्रोथ हो जाती है, जिसकी वजह से जो ऐसे बुल्स हैं वो माउंटिंग नहीं कर पाते, और माउंटिंग नहीं कर पाते तो फिर आपके किसी काम के वो बुल्स हैं नहीं, ठीक है। तो इसीलिए आपको क्या करना होता है कि ऐसे बुल्स को आपको कभी भी बांध के नहीं रखना, उन्हें लूज बॉक्सेस के अंदर रखना है। अब लूज बॉक्सेस के अंदर जो एरिया है वो कितना होना चाहिए, रफ सीमेंट का होना चाहिए पहली बात तो लूज बॉक्स, और वो 15 टू 10, 15 बाई 10 फीट होना चाहिए उसका जो लेंथ और ब्रेथ है। और एंट्रेंस इसका क्या होना चाहिए कि विड्थ एंट्रेंस जो है गेट उसकी 4 फीट और हाइट 7 फीट होनी चाहिए। बाउंड्री वॉल 2 फीट हाइट की होनी चाहिए। अब बाउंड्री वॉल हम इससे भी ऊपर कर सकते हैं, 2 फीट से भी ज़्यादा कर सकते हैं, बट क्यों नहीं कर रहे हैं या इससे कम क्यों नहीं कर रहे हैं? अगर देखिए कम करेंगे तो एनिमल जो है बुल, अगर कोई फीमेल हीट में आती है तो वो बुल के चांसेस हैं कि वो जंप कर जाए, ठीक है, उन हाइट से। तो इसीलिए हमें 2 फीट हाइट रखनी होती है। और इससे ज़्यादा क्यों नहीं कर रहे हैं कि एनिमल अपने आप को आइसोलेटेड फील ना करे, ठीक है भाई, उसे सब दूसरे एनिमल्स देखते रहने चाहिए। अगर वो आइसोलेटेड फील करेगा तो एनिमल डिप्रेस हो जाएगा, और स्ट्रेस में आ गया एनिमल तो उसके डिसीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि स्ट्रेस एक ऐसा फैक्टर है जो कि काफ़ी डिसीज़ का प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स है, ठीक है। तो कभी भी आपको एनिमल को स्ट्रेस में नहीं लाना है, तो नहीं तो उसके डिसीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो हमेशा आपको याद रखना है कि एनिमल को स्ट्रेस के अंदर कभी नहीं लाना है, ठीक है। जितना आप एनिमल को खुश रखेंगे, हैप्पी रखेंगे, उतना ही वो ज़्यादा प्रोडक्शन देगा, ठीक है। आप भी एनिमल खुश रहेगा तभी आप समझ सकते हैं कि आप भी खुश रहेंगे, क्योंकि तभी आपका प्रॉफिट होगा जब एनिमल खुश रहेगा। अगर वो स्ट्रेस के अंदर है तो प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत ही कम है, एनिमल बीमार होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये types of housing system discuss करा। Thanks for watching this video. If you like then please press the thumbs up and subscribe to Vet Study.